हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है find the average of prime number between twenty and forty. हमें एवरेज निकालना प्राइम नंबर का, क्या ट्वेंटी से लेके फोर्टी तक। सबसे पहले आपको समझना होगा प्राइम नंबर हमारे होते क्या है। प्राइम नंबर वो नंबर होता जो किसी के टेबल में नहीं आते, या हम कह सकते हैं जिसके दो फैक्टर होते हैं, one and itself. The number which have only two factor, कितने? ओनली टू फैक्टर, दो फैक्टर होते हैं, वो भी वन होता है एक और एक इटसेल्फ होता है, एक अपने आप होता है। तो हम कह सकते हैं वो नंबर जो किसी की टेबल में नहीं आता, ओके, सिर्फ वन की टेबल में आता अपनी टेबल में आता। तो ट्वेंटी से लेके मुझे कितना निकालना, फोर्टी तक। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री हमारा प्राइम नंबर होता है, किसी के टेबल में नहीं आता, वन की टेबल में आता, अपनी टेबल में आता, okay. Twenty three, twenty nine, thirty one, okay, thirty one, thirty seven, okay. देखो ट्वेंटी थ्री अगर हम देखें twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty nine होता है, फिर हमारा थर्टी वन होता है, फिर हमारा थर्टी सेवन। ये वो चार नंबर्स हैं जो किसी की टेबल में नहीं आते, या वन के टेबल में आते या अपनी टेबल में आते। The number which has only two factor, one and itself, okay. अब मुझे इसका एवरेज निकालना भाई, एवरेज, एवरेज इक्वल टू क्या होता है हमारा, sum of the given observation, sum of given observation, जो हमारे पास दे रखे हैं ऑब्जर्वेशन उनका सम, और अपॉन में number of the number, number of the numbers, okay. Sum twenty three plus twenty nine plus thirty one plus thirty seven, upon में कितने, वन टू थ्री फोर है, अपॉन में फोर हो जाएगा, ओके। अब देखो सेवन वन एट, एट और नाइन कितना हो जाएगा, सेवनटीन, सेवनटीन और three twenty, carry two, three six eight और टू कितना टेन और टू कैरी थी ट्वेल्व, कितना हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा, one hundred twenty upon four. अब इसको आप डिवाइड कर दो, फोर थ्री जा ट्वेल्व और ये जीरो यहाँ, तो कितना आ जाएगा थर्टी। तो हमारा एवरेज क्या आ गया, थर्टी आ गया, ओके।